Hello Students, NMC के नए MBBS करिकुलम प्रैक्टिकल में एक कॉम्पिटेंसी है PH 4.2, demonstrate the effect of drugs on blood pressure using computer aided learning, जिसे शॉर्ट में कैल Experiment कहते हैं। इससे 10 से 20 मार्क का क्वेश्चन MBBS प्रैक्टिकल एग्जाम में पूछा जाता है। इस वीडियो में हम लोग स्टेप वाइज हर एक ड्रग के ग्राफ को एनालाइज करेंगे और एग्जाम में unknown ड्रग्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है ये भी सीखेंगे। वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है क्योंकि एक पूरी क्लास है, इसलिए जब भी टाइम मिले तभी इस वीडियो को देखना। ओके, Experiment शुरू करने से पहले मैं ये एज्यूम करता हूँ कि सभी लोगों को ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम अच्छे से पता होगा और कोलिनर्जिक एडिनर्जिक रिसेप्टर का डिस्ट्रीब्यूशन और फंक्शन भी पता होगा। अगर नहीं पता है तो पहले एएनएस को रिवाइज कर लो, तभी ये Experiment समझ में आएगा। ओके, सो हमारे पास कैल सॉफ्टवेयर का बेसिक वर्जन है और जब डॉग्स BP Experiment खोलते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखता है। इसमें एक एग्जाम मोड होता है जिसमें ड्रग्स के नाम की जगह सैंपल 1 2 3 4 लिखा रहता है। सॉफ्टवेयर में टोटल 11 ड्रग्स हैं जिसमें सबसे पहला इपिनेफ्रिन है या एड्रीनलिन। इपिनेफ्रिन को देने के बाद हमें कुछ इस तरह का ग्राफ देखने को मिलता है जो बायफेजिक रिस्पॉन्स को दिखाता है। यहाँ जो ये ब्लैक कलर का ग्राफ बना है ये सिस्टोलिक या डायस्टोलिक बीपी नहीं है, ये मीन ब्लड प्रेशर है। ओके, और red line heart beats per minute है। वाइवा में कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है। तो इस ग्राफ को देखकर क्या लगता है, एक बार बीपी ऊपर गया और फिर नीचे आ गया। हमारे पास 11 ऐसे ड्रग हैं जिसमें से सिर्फ एड्रीनलिन ही ऐसा कर सकता है जिसका बायफेजिक रिस्पॉन्स होता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एड्रीनलिन अल्फा और बीटा रिसेप्टर दोनों पर काम करता है। स्टार्टिंग में जब हम कोई ड्रग्स देते हैं तो उसका कॉन्सेंट्रेशन प्लाज्मा में बहुत ज़्यादा रहता है। एड्रीनलिन हाई कॉन्सेंट्रेशन पर अल्फा रिसेप्टर को स्टिमुलेट करके वैसो कंस्ट्रिक्शन कराता है जिससे बीपी बढ़ जाती है। पर जब एड्रीनलिन का मेटाबॉलिज्म शुरू होता है और एड्रीनलिन का प्लाज्मा में कॉन्सेंट्रेशन कम होने लगता है तब लोअर कॉन्सेंट्रेशन पर एड्रीनलिन बीटा 2 रिसेप्टर पर काम करके वैसो डायलेटेशन कर देता है जिससे बीपी में फॉल देखने मिलता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एड्रीनलिन बीटा रिसेप्टर के लिए सेंसिटिव होते हैं, इसलिए कम कॉन्सेंट्रेशन पर सिर्फ बीटा रिसेप्टर स्टिमुलेट होते हैं जिससे मीन बीपी में फॉल होता है। इस पॉइंट पर स्टूडेंट अक्सर कंफ्यूज होते हैं जिसका हम लोग फ़ायदा उठाते हैं कंफ्यूज करने में। And one more thing, adrenaline के ग्राफ में हार्ट बीट पर कोई खास इंपैक्ट नहीं पड़ता है। अब जब एड्रीनलिन के ग्राफ की बात हो रही है तो वैसोमोटर रिवर्सल ऑफ डेल और वैसोमोटर री रिवर्सल ऑफ डेल के बारे में भी सीखते चलते हैं। अब हमें ये पता है कि एड्रीनलिन अल्फा पर काम करके बीपी बढ़ाएगा और बीटा पर काम करके बीपी घटाएगा, लेकिन अगर हमने पहले ही कोई नॉन सेलेक्टिव अल्फा ब्लॉकर जैसे फेंटोलामिन दे दिया है तो हमारे सारे अल्फा रिसेप्टर्स ब्लॉक हो जाएंगे।
अब जब हम एड्रेनालिन फिर से देंगे तो हमें एड्रेनालिन का बायफेजिक रिस्पॉन्स देखने नहीं मिलेगा। अब एड्रेनालिन सिर्फ बीटा रिसेप्टर पर काम करके बीपी में फॉल कराएगा। इसलिए नॉन सेलेक्टिव अल्फा ब्लॉकर देने के बाद जब एड्रेनालिन दिया जाता है तो उससे सिर्फ फॉल इन बीपी देखने मिलता है। इस घटना को वैसोमोटर रिवर्सल ऑफ डेल कहते हैं। नेक्स्ट है री रिवर्सल ऑफ डेल। इसमें सब कुछ सेम रहेगा, बस नॉन सेलेक्टिव अल्फा ब्लॉकर की जगह नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर जैसे प्रोपेनोलॉल को यूज करते हैं। तो यहाँ क्या होगा, पहले प्रोपेनोलॉल दिया तो सारे बीटा रिसेप्टर ब्लॉक हो गए। अब जब हम एड्रेनालिन देंगे तो सिर्फ अल्फा रिसेप्टर पर काम करके ये बीपी को बढ़ाएगा और यहाँ भी एड्रेनालिन का बाइफेजिक रिस्पॉन्स देखने नहीं मिलेगा, सिर्फ राइज इन बीपी होगा। इस प्रोसेस को वैसोमोटर री रिवर्सल ऑफ डेल कहते हैं। बहुत सिंपल है, पर यहाँ तुम लोग भी बहुत कंफ्यूज होते हो। अब आते हैं सेकेंड ड्रग पर, जो है नॉर इपिनेफ्रिन या नॉर एड्रेनालिन। बहुत सिंपल सा ग्राफ है, बीपी बढ़ रहा है और हार्ट बीट घट रहा है। बीपी बढ़ रहा है क्योंकि नॉर एड्रेनालिन सिर्फ अल्फा रिसेप्टर पर काम करता है, जिससे वैसोकंस्ट्रिक्शन होता है और बीपी बढ़ जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो फिर हार्ट बीट क्यों कम हो रहा है? अगर कार्डियक फिजियोलॉजी याद है तो इसे रिफ्लेक्स ब्रेडिकार्डिया कहते हैं। जब भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो एओर्टिक साइनस और कैरोटिड साइनस से स्ट्रेच रिसेप्टर या बैरो रिसेप्टर से सिग्नल जनरेट होता है जो हार्ट बीट को कम करते हैं। इसका जस्ट अपोजिट तब होता है जब ब्लड प्रेशर घट जाता है और हार्ट बीट बढ़ जाता है, जिसे रिफ्लेक्स टैकीकार्डिया कहते हैं। ये सारे एक्सप्लेनेशन कैल एक्सपेरिमेंट के वाइवा में पूछा जाता है, इसलिए ये सारी बातें याद रखनी है क्योंकि सिर्फ सही ग्राफ आइडेंटिफाई कर लेने से मार्क्स नहीं मिलेंगे। नेक्स्ट ग्राफ है आइसोप्रेनालिन का। सबसे पहले आइसोप्रेनालिन क्या है? ये एक नॉन सेलेक्टिव बीटा एगोनिस्ट है, मतलब जितने भी बीटा रिसेप्टर हैं ये सब पर काम करेगा, बट हम यहाँ सिर्फ बीटा वन और बीटा टू की बात करेंगे। बीटा वन हार्ट में होता है, तो जब ये स्टिमुलेट होगा तो हार्ट बीट बढ़ेगा, और बीटा टू ब्लड वेसल्स में होता है जिसके स्टिमुलेशन से बीपी में फॉल होता है। यहाँ पर हार्ट बीट ऊपर जाने के दो रीजन हो गए हैं, एक तो रिफ्लेक्स टैकीकार्डिया जो ब्लड प्रेशर के घटने से हुआ है, और दूसरा बीटा वन रिसेप्टर का स्टिमुलेशन जो हार्ट में प्रेजेंट होते हैं। फोर्थ ग्राफ है एसिटाइलकोलिन का। यहाँ हम कोलिनर्जिक सिस्टम में आ गए हैं, तो एसिटाइलकोलिन क्या है? ये एक non selective cholinergic receptor agonist है जो मस्कर्निक रिसेप्टर जैसे M one, M two, M three और निकोटिनिक रिसेप्टर जैसे N M and N N पर काम करके एक्शन प्रोड्यूस करता है। यहाँ हमारा मेन फोकस M2 और M3 receptor पर है, क्योंकि यही दोनों हार्ट और ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट रहते हैं। एसिटाइलकोलिन M2 पर काम करके हार्ट बीट कम कर देता है और M3 receptor पर काम करके वैसोडायलेटेशन कराता है, जिससे ब्लड प्रेशर में फॉल आ जाता है। यहाँ पर एग्जामिनर एसिटाइलकोलिन के इस मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करने बोल सकता है, सो you must know कि ऐसा क्यों होता है। अब यहाँ एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन है कि अभी मैंने कहा था कि हार्ट बीट और ब्लड प्रेशर में अपोजिट रिलेशन होता है, तो रूल के अनुसार जब एसिटाइलकोलिन के कारण, कारण ब्लड प्रेशर में फॉल आया है तो हार्ट बीट को बढ़ना चाहिए, पर यहाँ तो हार्ट बीट भी नीचे जा रहा है। इसका एक्सप्लेनेशन जो मुझे समझ में आया कि जब कोई ड्रग हार्ट और ब्लड वेसल्स दोनों के रिसेप्टर पर एक साथ काम करता है तो वहाँ ये रूल फेल हो जाता है, जैसा जैसा एसिटाइलकोलिन के केस में हो रहा है। यहाँ ब्लड प्रेशर फॉल होने के कारण हार्ट बीट तो ऊपर जाना चाह रहा है, पर क्योंकि एसिटाइलकोलिन M2 receptor पर भी काम करता है, ये हार्ट बीट को ऊपर जाने नहीं देता है। फिफ्थ ग्राफ है हिस्टामिन का। ये क्या है? ये एक इन्फ्लामेटरी मीडिएटर है जो मास्ट सेल के भीतर ग्रैन्यूल्स में स्टोर्ड रहते हैं और इन्फ्लामेटरी या हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन के टाइम में बाहर निकलते हैं। Histamine non selective histamine receptor agonist है। यहाँ H1 और H2 receptor के स्टिमुलेशन से वैसोडायलेटेशन होता है, जिससे फॉल इन बीपी देखने के लिए मिलता है। साथ ही रिफ्लेक्स एक्शन के कारण हार्ट बीट भी बढ़ जाता है। वैसे हिस्टामिन का डायरेक्ट पॉजिटिव एक्शन भी हार्ट पर होता है, जिससे हार्ट बीट बढ़ जाता है। तो यहाँ भी आइसोप्रेनालिन के जैसे हार्ट पर direct as well as indirect दोनों एक्शन के कारण हार्ट बीट बढ़ जाता है। सिक्स्थ ग्राफ है इफिड्रिन का। ये एक मिक्स्ड एक्टिंग सिम्पथोमिमेटिक ड्रग्स है जो सिंपैथेटिक नर्व एंडिंग से नॉर एड्रेनालिन को रिलीज करवाता है, इसलिए इसे इनडायरेक्टली एक्टिंग ड्रग्स भी कहते हैं। साथ ही ये अल्फा और बीटा दोनों रिसेप्टर पर भी काम करता है। इस ग्राफ में बीपी और हार्ट रेट दोनों बढ़े होते हैं, जो इसे नॉर एड्रेनालिन के ग्राफ से अलग करता है, जिसमें हार्ट बीट डाउन रहता है। इसकी एक और ख़ास बात है कि इफिड्रिन को अगर बार-बार वेरी शॉर्ट इंटरवल पर दिया जाए तो इसका ग्राफ छोटा होने लगता है और इस फेनोमेनन को टेकीफेलेक्सिस कहते हैं, जो अक्सर इनडायरेक्टली एक्टिंग ड्रग्स में देखा जाता है, क्योंकि ऐसे ड्रग का डायरेक्ट एक्शन रिसेप्टर पर बहुत कम होता है और जो भी एक्शन है वो नॉर एड्रेनालिन के सिक्रीशन पर डिपेंड करता है। इसलिए जब हम शॉर्ट इंटरवल पर बार-बार इस ड्रग को रिपीट करते हैं तो एडिनर्जिक नर्व टर्मिनल पर नॉर एड्रेनालिन डिप्लीट या कम होने लगते हैं, जिससे इफिड्रिन का एक्शन भी कम होने लगता है। तो अगर किसी ड्रग को 3 से 4 बार देने से उसका ग्राफ छोटा होने लगे तो मोस्टली वो इफिड्रिन ही होगा, क्योंकि हमारे ड्रग लिस्ट में टेकीफेलेक्सिस सिर्फ इफिड्रिन में ही होता है।
अभी तक हम लोगों ने जितने भी ड्रग्स के ग्राफ को देखे हैं वो सब एगोनिस्ट थे, मतलब रिसेप्टर को स्टिमुलेट करके एक्शन को प्रोड्यूस करते हैं। अब यहाँ से एंटागोनिस्ट शुरू हो रहा है जो अलग-अलग रिसेप्टर को ब्लॉक करेगा। कैल एक्सपेरिमेंट में हमेशा पहले एगोनिस्ट यूज किया जाता है और उसके बाद एंटागोनिस्ट, क्योंकि अगर पहले एंटागोनिस्ट यूज कर लिया तो फिर एगोनिस्ट का ग्राफ नहीं आ पाएगा। ओके, सो सेवेंथ ड्रग है फेंटोलामिन। ये नॉन सेलेक्टिव अल्फा ब्लॉकर है। ये जब अल्फा वन रिसेप्टर को ब्लड वेसल्स पर ब्लॉक कर देता है तो अनअपोज्ड बीटा टू एक्शन के कारण ब्लड वेसल्स डायलेट हो जाते हैं, जिससे फॉल इन ब्लड प्रेशर देखने मिलता है। साथ ही रिफ्लेक्स टेकीकार्डिया के कारण हार्ट बीट बढ़ जाता है। एट्थ ड्रग है प्रोपेनोलॉल। ये नॉन सेलेक्टिव बीटा ब्लॉकर है। ये जब बीटा वन रिसेप्टर को हार्ट पर ब्लॉक करता है तो हार्ट रेट कम हो जाता है, जिससे कार्डियक आउटपुट भी कम हो जाती है और फाइनली मीन ब्लड प्रेशर में फॉल देखने मिलता है। इसलिए यहाँ ब्लड प्रेशर और हार्ट बीट दोनों में फॉल देखने मिलता है, जैसा एसिटाइलकोलिन के ग्राफ में होता है। पर यहाँ एक बड़ा कंफ्यूजन है कि जब प्रोपेनोलॉल बीटा टू रिसेप्टर को ब्लॉक करेगा तो ब्लड प्रेशर को बढ़ना चाहिए, क्योंकि बीटा टू के स्टिमुलेशन से वैसोडायलेटेशन होता है। तो ऑब्वियस सी बात है कि जब ये ब्लॉक होगा तो ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, पर ऐसा नहीं होता है। तो इसका मैकेनिज्म हम लोग किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे, पर प्रैक्टिकल वाइवा में बीटा ब्लॉकर का fall in blood pressure mechanism अक्सर पूछा जाता है, तो वो एक बार पढ़ लेना। नाइन्थ ड्रग है एट्रोपिन। बहुत ही सिंपल ग्राफ है। एट्रोपिन का ब्लड प्रेशर पर कोई एक्शन नहीं होता है। ये एम टू रिसेप्टर को हार्ट पर ब्लॉक करके एसिटाइलकोलिन के निगेटिव एक्शन को हार्ट पर ब्लॉक कर देता है, जिससे हार्ट रेट बढ़ जाता है। टेंथ और इलेवेंथ ड्रग है का ग्राफ सेम है। एक है मेपेरामिन जो एंटीहिस्टामिनिक एच वन ब्लॉकर है और दूसरा सिमेंटिडिन है जो एच टू ब्लॉकर है। दोनों हिस्टामिन के एक्शन को ब्लॉक करते हैं और इन दोनों का ब्लड प्रेशर या हार्ट रेट पर कोई असर नहीं होता है। अब क्वेश्चन है कि क्यों नहीं होता है, तो इसका एक्सप्लेनेशन ये है कि दोनों ड्रग हिस्टामिन के एक्शन को ब्लॉक करते हैं और हिस्टामिन हमेशा इन्फ्लामेशन या एलर्जिक कंडीशन में ही निकलते हैं। अब हम जिस डॉग पर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं वो तो हेल्दी है, उसके बॉडी में कोई इन्फ्लामेशन या एलर्जी तो है नहीं जिससे हिस्टामिन रिलीज होगा, इसलिए ये दोनों हिस्टामिन ब्लॉकर का भी कोई असर ब्लड प्रेशर या हार्ट बीट पर नहीं होता है। यहाँ पर हमारे सारे ड्रग्स का ग्राफ कंप्लीट हो गया है। अब अगर सारे ग्राफ का रिव्यू करते हैं तो कुछ ऐसे ग्राफ हैं जो बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं, जैसे आइसोप्रेनालिन, हिस्टामिन और फेंटोलामिन। इन सब के ग्राफ में बीपी फॉल हुआ है और हार्ट बीट बढ़ा है। नेक्स्ट है एसिटाइलकोलिन और प्रोपेनोलॉल।
दोनों में बीपी में फॉल हुआ है और हार्ट बीट में भी फॉल हुआ है। अब जब ये ड्रग्स अननोन सैंपल के नाम से आएंगे तो इन्हें हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? बहुत सिंपल है। पहला, हमें कुछ ड्रग्स के ग्राफ का पिकुलियर कैरेक्टर पता होना चाहिए, जैसे बायफेजिक रिस्पॉन्स सिर्फ एड्रेनालिन में होता है, टेकीफैलेक्सिस जैसे रिपीटेड डोज देने से रिस्पॉन्स का कम होना सिर्फ इफिड्रीन में देखा जाता है, हार्ट बीट का बढ़ना और बीपी पर कोई असर नहीं होना सिर्फ एट्रोपिन में होता है। नेक्स्ट है बीपी और हार्ट रेट दोनों पर कोई असर का ना होना सिर्फ मेपरामिन या सिमेंटिडीन के केस में होता है। अब आते हैं दूसरे पॉइंट पर, जहां एक से ज़्यादा ड्रग के ग्राफ एक जैसे दिखते हैं। ऐसे कंडीशन में जब भी हमें एगोनिस्ट का पता करना होता है तो हम उस ड्रग का एंटागोनिस्ट यूज़ करते हैं, और जब एंटागोनिस्ट का पता करना होता है तो उस ड्रग का एगोनिस्ट यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज हमारे पास अननोन सैंपल है जिसके ग्राफ में बीपी फॉल हो रहा है और हार्ट बीट बढ़ रहा है। अब ये आइसोप्रेनालिन, हिस्टामिन और फेंटोलामिन में से कुछ भी हो सकता है। तो हमारा पहला स्टेप होगा कि एगोनिस्ट को यूज करके एंटागोनिस्ट का पता लगाएं। यहाँ पर फेंटोलामिन अल्फा ब्लॉकर है तो इसका एगोनिस्ट होगा नॉरएड्रेनालिन। अब हम सबसे पहले अननोन सैंपल इंजेक्ट करेंगे। नेक्स्ट फेंटा, फेंटोलामिन का एगोनिस्ट नॉरएड्रेनालिन इंजेक्ट करेंगे। अगर नॉरएड्रेनालिन का ग्राफ नहीं आया, मतलब फेंटोलामिन ने अल्फा रिसेप्टर पहले से ही ब्लॉक कर रखा है और सैंपल फेंटोलामिन ही है। नेक्स्ट है, अगर ग्राफ आ गया it means कि ये फेंटोलामिन नहीं है, तो ये आइसोप्रेनालिन या हिस्टामिन हो सकता है। अब इसका पता लगाने के लिए फर्स्ट स्टेप में फिर से अननोन सैंपल ड्रग देंगे और आइसोप्रेनालिन या हिस्टामिन दोनों में से किसी भी एक का ब्लॉकर देंगे। नाउ सेकेंड स्टेप, यहाँ आइसोप्रेनालिन बीटा एगोनिस्ट है तो नेक्स्ट हमें बीटा ब्लॉकर प्रोपेनोलॉल देना है। थर्ड स्टेप में फिर से अननोन सैंपल रिपीट करना है। अगर ग्राफ नहीं आया इट मीन्स कि अननोन सैंपल आइसोप्रेनालिन का ही था, और अगर ग्राफ आ गया तो एक ही ड्रग बचता है और वो है हिस्टामिन। पर अगर इसे भी कंफर्म करना है तो हिस्टामिन के दोनों ब्लॉकर मेपरामिन और सिमेंटिडीन को देकर अननोन सैंपल रिपीट करेंगे, ग्राफ नहीं आएगा, जिसका मतलब है कि ये हिस्टामिन था। ऐसे ही एसिटाइलकोलिन और प्रोपेनोलॉल को भी पता करेंगे। यहाँ भी रूल के अनुसार पहले हमें एगोनिस्ट देना है, तो एगोनिस्ट किस एंटागोनिस्ट के अगेंस्ट देंगे, वो है प्रोपेनोलॉल। तो पहले अननोन सैंपल, फिर प्रोपेनोलॉल का एगोनिस्ट है आइसोप्रेनालिन, वो देंगे। अगर आइसोप्रेनालिन का ग्राफ आ गया तो ये सैंपल प्रोपेनोलॉल नहीं है, और अगर ग्राफ नहीं आया मतलब अननोन सैंपल प्रोपेनोलॉल ही है। नेक्स्ट सेम एक्सरसाइज एसिटाइलकोलिन के एंटागोनिस्ट एट्रोपिन को देकर हम एसिटाइलकोलिन का भी पता लगा सकते हैं।
लास्ट में एक और ग्राफ है जो थोड़ा कंफ्यूजिंग है, वो है मेपेरामिन और सिमेंटिडीन का, और यहाँ भी दोनों का ग्राफ बिल्कुल एक जैसा है। यहाँ एक बात समझने वाली है कि हिस्टामिन H1 और H2 दोनों रिसेप्टर पर काम करके बीपी में फॉल कराता है। यहाँ H1 या H2 में से कोई भी एक ब्लॉकर अगर पहले से दे दिया जाए तो हिस्टामिन का फॉल इन बीपी वाला एक्शन इनकम्प्लीटली ब्लॉक होगा, क्योंकि एक ही रिसेप्टर ब्लॉक हो रहा है, जिसके कारण हिस्टामिन बीपी तो फॉल कराएगा पर इंटेंसिटी कम रहेगी। इसी कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ यूज करने वाले हैं। अब मेपेरामिन या सिमेंटिडीन को डिफ्रेंशिएट करने के लिए पहले फर्स्ट स्टेप में अननोन सैंपल देंगे, जो कि मेपेरामिन और सिमेंटिडीन में से कोई भी हो सकता है। सेकेंड स्टेप हिस्टामिन देंगे जो कि इसका एगोनिस्ट है, तो हमें यहाँ फॉल इन बीपी देखने मिलेगा पर थोड़ा कम, जो मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ। थर्ड स्टेप, अब हम कोई भी एक ड्रग मेपेरामिन या सिमेंटिडीन देंगे। सपोज हम मेपेरामिन देते हैं। नाउ फोर्थ स्टेप में फिर से हिस्टामिन रिपीट करेंगे। अब अगर यहाँ हिस्टामिन का पार्शियल इफेक्ट वाला ग्राफ फिर से आया जैसा सेकंड स्टेप में आया था, मतलब अननोन सैंपल मेपेरामिन ही है, क्योंकि अननोन सैंपल ने भी H1 रिसेप्टर को ब्लॉक किया था और थर्ड स्टेप में मेपेरामिन ने भी H1 रिसेप्टर को ही ब्लॉक किया है। पर अगर फोर्थ स्टेप में हिस्टामिन का ग्राफ नहीं आता है, इसका मतलब है कि H1 और H2 दोनों रिसेप्टर कंप्लीटली ब्लॉक्ड है और ऐसे केस में अननोन सैंपल सिमेंटिडीन था, क्योंकि फर्स्ट स्टेप में अननोन सैंपल ने H2 रिसेप्टर को ब्लॉक कर दिया था और थर्ड स्टेप में मेपेरामिन ने H1 रिसेप्टर को ब्लॉक कर दिया, जिससे हिस्टामिन का कोई भी रिस्पॉन्स फोर्थ स्टेप में देखने के लिए नहीं मिला। डॉग्स बीपी में एक और एक्सपेरिमेंट है जिसका नाम है demonstration of nicotinic action of acetylcholine. इस पर एक छोटा सा सेपरेट वीडियो मैं बाद में बना दूंगा। यहाँ पर हमारा डॉग्स बीपी का कैल एक्सपेरिमेंट ख़त्म होता है। कुछ लोगों को हो सकता है एक बार में पूरी तरीके से समझ ना आए तो इसे दोबारा दोबारा देखना। आ, मुझे जितना हो सका उतने सिंपल वे में एक्सप्लेन किया हूँ, इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी भी हो गई है। इस वीडियो को सेव कर लेना क्योंकि पूरे यूट्यूब पर ये वीडियो कहीं नहीं मिलेगा। मुझे अपने स्टूडेंट्स के रिवीजन के लिए मटेरियल शेयर करना था। जब यूट्यूब पर एक भी वीडियो नहीं मिला तब मजबूरी में मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। सो एनीवे, आई होप सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए होंगे। अगर अभी भी कोई डाउट रह गया है तो कमेंट में पूछ लेना और फीडबैक भी दे देना, तो आगे भी कुछ ऐसी वीडियो बनाता रहूँगा। Enjoy your learning and have fun. मिलते हैं अगले वीडियो में।